बॉलीवुड के दिग्गज कलाकार और सुपरस्टार दिलीप कुमार के फैंस के लिए बुरी खबर है। अभिनेता दिलीप कुमार का अंठानवे वर्ष की उम्र में बुधवार सात जुलाई को निधन हो गया। वो पिछले कुछ दिनों से स्वास्थ्य समस्याओं का सामना कर रहे थे और उन्हें कई बार अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा था। आज हम दिलीप कुमार से जुड़ा एक किस्सा आपको बताने जा रहे हैं, जिसे शायद आपने पहले ना सुना हो। सायरा बानो ने एक इंटरव्यू में दिलीप कुमार के बारे में बात कही थी। उनकी कुछ अच्छी और बुरी आदतों का खुलासा किया था। सायरा ने बताया कि जब दिलीप कुमार को गुस्सा आता है, तब वो घर का सामान उठाकर फेंकने लगते हैं। उन्होंने यह भी बताया, वो एक पठान है और उन्हें गुस्सा बहुत आता है। गुस्से में उन्होंने मुझे भी कभी नहीं मनाया, लेकिन इसके बावजूद मैं कभी भी उन्हें उनकी आदतों को बदलना नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं उनकी बीवी बनने से पहले उनकी बहुत बड़ी फ़ैन थी। दिलीप कुमार और सायरा की कहानी एकदम फिल्मी है। सायरा चाहती किसी और को थी और उन्होंने शादी किसी और से की। जी हाँ, राजेंद्र कुमार को चाहती थी। और जब दिलीप कुमार ने समझाया कि शादीशुदा और दो बच्चों के पिता के चक्कर में मत पड़ो, तो तपाक से पूछ लिया, तो फिर आप करेंगे मुझसे शादी? मजबूरन दिलीप कुमार ने हाँ कर दी और फिर साठ के दशक की most eligible bachelor Dilip Kumar Saira Bano के शौहर बन गए। 11 अक्टूबर 1966 को दोनों ने शादी कर ली। उस वक्त दिलीप कुमार 44 साल के थे और सायरा 22 साल की थी। दोनों का मिजाज अलग था, अंदाज अलग था, उम्र का फासला दो गुना था, लेकिन जब साथ हुए तो प्यार बेपनाह हुआ। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की कामयाब जोड़ियों में से एक थे दिलीप कुमार और सायरा बानो। ऐसा कोई पल नहीं जब दिलीप कुमार बिना अपनी पत्नी सायरा के बिना नजर आए हों। आज बॉलीवुड में शोक की लहर है। हिंदी सिनेमा के लेजेंड दिलीप कुमार साहब नहीं रहे, लेकिन वो हमेशा हमारी यादों में जिंदा रहेंगे, उनकी फिल्मों के जरिए, उनके किरदारों के जरिए। Bollywood Calendar की टीम दिलीप कुमार को श्रद्धांजलि अर्पित करती है।